एक है गाई दिस एट सीए को मलतियागी मैंने एक गुरुप जोइन कि होगा है गुरुप का नाम है विकेवियन हमारा प्रोफिशनल्स का गुरुप है उस गुरुप में एक नौटिफिकेशन आया जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जिसमें लिखा गया है कि जो वर्ड ह यह सब्सिक्यूट हो गया है फर्स्ट डे ऑफ जोलाई 2020 यह नौटिफिकेशन का डेट है 30 मार्ज 2020 यह नौटिफिकेशन है इस नौटिफिकेशन आने के बाद सभी को यह लगने लगा कि अब तो नेक्स्ट जो हमारा कमिंग फानेंचल यह है वो स्टार्ट होगा फर्स ड है मंसे पहले गया स्सली तो हमें स्टाक्कोल है एग्र देख सकते हैं जोकी रिस प्रक्रीन यह स्ट्रीट है है section 11 Finance Act 2019 यह relate करता है Indian Stamp Act 1899 जी हां और इसमें लिखा है commencement of this part the provision of this part shall come into force on such date as central government made by notification in the official gazet appoint तो यानि जो section 11 Finance Act 19 का reference दिया गयता उस notification में वो रिलेट करता है amendment to Indian Stamp Act 1899 और जबकि हमारा जो notification था वो section 11 of the Finance Act 2019 के ही relation में था तो confused नहीं होने का है कि हमारा financial year अब स्टार्ट होगा 1st July से otherwise financial reporting में काफी issues आ सकते हैं और financial जो project हम planning करते हैं financial future की उसमें भी काफी issue आ सकते हैं साथी साथ में आपको बता दूं कि हमारे finance minister ने last week हमारी finance minister ने अपनी जो speech दीती उसमें यह भी बताया था कि जो investment हम 31 मार्स तक करने थे वो investment हम 30 जून तक भी कर सकते हैं it was clearly mentioned in the press release तो कुछ questions मेरे ECP भी आ रहे थे कि मेरे को यह बताये कि 31 मार्स तक ही करना investment यह investment हम 30 जून तक कर सकते हैं तो आप investment 30 जून तक कर सकते हैं thank you